संत रविदास, संत कबीर, नानक, ज्ञानदेव, नामदेव, तुकाराम, भक्ति आंदोलन और सूफी संतों की परंपराओं के इस मुल्क में 2022 के 2023 के भारत में आज भी छुआछूत जिंदा है। आज भी एक इंसान को दूसरे इंसान का मैला ढोना पड़ रहा है। आज भी भारत में हर रोज चार दलित बहनों पर बलात्कार होते हैं, हर रोज दो दलित समुदाय के व्यक्तियों की हत्या होती है और हर 18 मिनट पर एक एट्रोसिटी की घटना होती है। ये केवल चिंता का नहीं, हमारे देश के लिए आज बहुत बड़ी शर्म का विषय है। बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान बनाया और सामाजिक न्याय की बात की। हम लोग साफ तौर पे मानते हैं कि नए भारत का निर्माण तब तक मुमकिन नहीं है जब तक इस देश के हर एक कोने में सामाजिक न्याय को सुनिश्चित न किया जाए। लेकिन जिस गुजरात मॉडल को पूरे देश के ऊपर थोपा गया, मैं उसी गुजरात से आता हूं और हम लोगों ने देखा है कि इसी गुजरात मॉडल के कारण पिछले आठ दस सालों में रोहित वेमुला की सांस्थानिक हत्या होती है, गाय के नाम पर सरेआम भर बाजार ऊना में दलित युवकों की चमड़ी उतारी जाती है, दिल्ली में रविदास के मंदिर को तोड़ा जाता है, एट्रोसिटी एक्ट को खत्म करने की कोशिश की जाती है, आम्बेडकराइट को, दलित मूवमेंट के साथियों को नक्सलाइट बोलकर भीमा कोरेगांव के केस में जेलों में डाला जाता है और हर संभव तरीके से दलित आंदोलन को कुचलने की कोशिश की जाती है।